जाबुआ की पावन मिट्टी को नमन करता हूँ आप सब इतनी बड़ी संख्या में मुझे आशिरवाद देने के लिए पधारे हैं मैं आप सब को विशेश करके हमारी माताओं बेहनों को और इस खेत्र के जनजातिय समायच को भी आदर पुर्वक नमन करता हूँ आप सब को देखकर मन में वैसी ही खुशी हो रही हैं जैसी अपने परिजनों से मिल करके होती है जाबवा जितना मद्धप्रदेश से जुड़ा है उतना ही गुजरात से भी जुड़ा है जाबवा और इस पुराए इलाके की गुजरात से केवल सीमा ही नहीं लगती बलकि दोनों तरब के लोगों के दिल भी मजबूती से जुड़े हुए हैं गुजरात में रहते हुए मुझे यहां के जन जीवन से यहां की परंपराओं से करीब से जुड़ने का आउसर मिला था इसलिए जब भी मैं आपके बीच आता हूँ तो वो भाव ताजा हो जाता है इन दिनों हमारे इस इलाके में तो भगोरिया की तयारिया चल रही होगी मैं आप सब को भगोरिया की बहुत बहुत शुब कामनाय देता हूँ साथियों पहले मैंने जाबवा, खरगोन, खंडवा, बढ़वानी, धार, अली राजपूर समेथ पूरे एंपी के लिए हजारों करोर रुपिये की योजनाओं का लोकारपन भी किया है जाबवा के किसानों के गाउं भी सम्रुद्ध हो इसके लिए आज आदर्ष ग्राम योजना की विकास रासी भी जारी हुई है इस छेत्र की कनेक्टिविटी को बहतर करने के लिए आज मद्यपरदेश में कई बड़ी रेल परियोजनाओं को भी शुरू किया गया है आज से रट्लाम और मेग नगर रेल वे स्टेशन को आदुनिक बनाने का काम भी शुरू हो रहा है जनस जातिय समाज की मेरी करीब दो लाग बहनों बेटियों के खातों में पंदरा सो पंदरा सो रुपिये भी आज बेजे गए हैं एक साथ विकास के इतने सारे काम ये बता रहे हैं मद्यपरदेश में फिर से एक बार बनाई हुई ये डबल इंजीन की सरकार डबल तेजी से काम कर रही है विकास के इस महा अभियान का स्रे मद्यपरदेश की जनता को जाता है मैं आप सब को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों यहां आपके बीच आने से पहले मैंने देखा कि मेरी सियात्रा को लेकर खूब चर्चाएं भी हो रही है भांती भांती की बाते लिखी जा रही है भांती भांती की बाते बोली जा रही है कुछ लोग कह रहे हैं कि मोदी मध्य प्रदेश में जाबुआ से लोग सभा की लड़ाई का आगाज करेगा मैं बताना चाहता हूँ कि मोदी लोग सभा चुनाव के प्रचार के लिए नहीं आया है मोदी तो सेवक के तौर पर इश्वर रुपी MP की जनता जदादन का आभार मानने आया है मध्य प्रदेश में विदान सभा के नतीजों से आप पहले ही बता चुके हैं लोग सभा के लिए आपका मूड क्या रहने वाला है MP ने ये भी बता दिया है कि भाजपा सरकार की डबल इंजिन सरकारों के प्रती जन समर्थन लगातार बढ़ रहा है इसलिए इस बार विपक्ष के बड़े बड़े नेता पहले से ही नेता विपक्ष में बोलने लगे हैं सांसद में बोलने लगे हैं 24 में 400 पार 24 में फिर एक बार फिर एक बार लेकिन इसके पहले मद्द बिदेश की जनता ने विधान सबा चुनाव में जो हमें भारी जन समर्थन किया है हमारे इतने सारे साथियों को विजयी बनाया है आपने हमारे पर जो विश्वास रखा है न मैं आज फिर एक बार गारंटी देता हूं कि इस विश्वास के अनुरूप हम दिन रात आपके लिए काम करेंगे साथियों कुछ दिन पहले जब विपक्ष मैं से आवाज आई चारसो पार तो फिर मैंने कहां देखो भाई एंडिये की चारसो पार की बात तो मैं भी सुन रहा हूं लेकिन मैं ये भी सुन रहा हूं कि अकेला बीजेपी अकेला कमल का निशान तीन सो सत्तर पार करेगा तीन सो सत्तर पंगर करना चाहिए कि ने करना चाहिए 370 से जड़ा सीट आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए लिए लाओगे कैसे मैं आपको एक जड़ी बुट्टी देता हूँ देदू मैं पुब्लिक ली जड़ी बुट्टी दे रहा हूँ देखिए आपको बद आज से यहां से जा करके एक ही काम करना है जड़ा नहीं एक ही काम क्या काम करना है पिछले तीन चुनाव में आपके हाँ पॉलिंग बुथ में क्या रिजल्ट आया था वो निकालो पॉलिंग बुथ में कमल पर कितने वोट पड़े थे उसका हिसाम निकालो निकालोगे नाड़ है, तीन चुनाव का, नाग़ है, फिर उसमें जी समय सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं, उसको ज़रा लिखलो, कि इस पोलिंग बुथ में पिछले चुनाव में तीन में ये सबसे ज़्यादा वोट मिले थे, लिखलोगे ज़रा ज़वाब दीजिए, लिखलोगें फिर आप तैय करना कि आप जो जादा से जादा वोट बुथ में मिले थे उसमें इस बार तीन सो सत्तर नए वोट जुड़ने चाहिए करेंगे याने आपके पोलिंग बुथ में जितने वोट जादा पहले मिले थे उसमें इस बार महनत करके तीन सो सत्तर वोट जादा लाना है लाएंगे रिसाब किताब करेंगे एक-एक मद्दाता की सुची बनाएंगे सरकार के काम उसको बताएंगे उसने कौन-कौन सी योजरा का लाब उसके घर तक पहुंचा है यह बताएंगे उसको और जिसको अभी पहुंचा नहीं है उसको विश्वास देंगे कि मोदी जी फिल से आ करके काम पूरा करेंगे बताओगे अब एक पोलिंग बूथ में अगर आप नए तीन सो सित्तर वोट थी सेवन जीरो तीन सो सत्तर वोट आपने गुजराती मा त्रानुसो सित्तर कहिये नहीं हाँ तीन सो सत्तर वोट अतिरिक्त होने चाहिए अगर ये मेरे भार बूत में हो गया तो तीन सो सत्तर पार पक्का करें ये साथियों विपस्के लोगों को जमीनी हकीकत का ये आइना मद्य प्रदेश ने पिछले चुनाव में जनता का मिजाज क्या है वो दिखा दिया है मद्य प्रदेश को मोका मिला इसलिए दिखा दिया लेकिन ऐसा ही मिजाज हिंदुस्तान के कौने-कौने में है मैं अभी दक्षिन में गया था राम मंदीर को ले करके मेरा एक अनुस्तान चलता था और मैंने बहां जो भाव देखा माताए, बहने, बुजूर, बच्चे, नवजवान मेरा कारगम नहीं था पब्लिक का मैं तो अपना पूजा पाट के लिए गया था लेकिन हजारों हजारों की तादाद में मुझे आशिरवाद देने के लिए आ रहे थे मैंने देश की ताकत को देश के आशिरवाद की ताकत को माता और बहनों के आशिरवाद की ताकत को अनुभव किया है मैं कलपना नहीं कर सकता हूँ कि आपके इस सेवक को आप इतना प्यार करते हैं इतना आशिरवाद देते हैं, साइद कितने जन्मों का पुन्य होगा, तब जाकर के मुझे आपके आशिरवाद प्राप्त करने का अवसर आता है। मेरे प्यारे जन्य जातिये समाज के भाईयों बेनों, तेईस में कॉंग्रेस की छुट्टी हुई थी विदान सभा चुनाव में, चोबिस में पूरा सफाया होना तै है। उत्तम उधारा आज पुरे देश के सामने है। बीते वर्षों में मद्द प्रदेश ने दो अलग-अलग दौर देखे हैं। एक डबल इंजिन सरकार का ये दौर और दूसरा कॉंग्रेस के जमाने का काला काल। कम उम्र के युवाओं को शायद याद भी नहीं होगा कि आज विकास के रास्ते पर तेजी से दोड़ रहा मद्द प्रदेश। भाजपा सरकार आने से पहले देश के सबसे बिमारू राज्यों में गिना जाता था। मद्द प्रदेश को बिमारू बनाने के पीछे सबसे बड़ी वज़ती गाउं, गरीब और आदिवासी इलाकों को लेकर कॉंग्रेस का नफरत भरा रवया। नफरत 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 इन लोगों ने न कभी आदिवासी समाज के विकास की चिन्ता की, न उसके सम्मान के बारे में सोचा। इनके लिए तो जन जातिय लोगों का मतलब केवल कुछ भोट होता था, सिरफ भोट होता था। इन्हे गाउं, गरीब, पिछणा की याद तब आती थी, जब चुनाव की गोशना होती थी। साथियों, ये अटल बिहारी बाजपाई की बीजेपी सरकार थी, जिसने पहली बार आदिवासी हितों के लिए नया मंत्राले बनाया। अलग मंत्राले बनाया, अलग बजेट निकाना और आदिवासी इलाकों का विकास, आदिवासी लोगों का विकास, आदिवासी बेटे बेटियों के बविश्य के लिए पूरी व्यवस्ता। यह हमारी बीजेपी की सरकार है, जिसने वन उपज पर एमेसपी में रिकॉर्ड गुर्दी की, यह बीजेपी की सरकार है, जिसने एमेसपी के दाएरे में वन उपज की संख्या को करीब दस से बढ़ा कर नब्बे के आज पास पहुँचा दिया। ये बीजेपी की सरकार है जिसने देश के आदिवासी इलाकों में वन धन केंदर खोले हैं ताकि आदिवासी उत्पादों को नए हाट, नए बाजार मिले भाई और बेनों हमारे लिए जन जातिय समाज बोट बैंक नहीं है, हमारे लिए तो जन जातिय समाज हमारे देश का गवरव है हमारे देश के उजवल भविश्य की गारंटी ये मेरा जन जातिय समाज है आपका सम्मान भी और आपका विकास भी ये मोदी की गारंटी है आपके सपने आपके बच्चों के सपने नवजवानों के सपने ये मोदी का संकल्प है इसलिए भगवान बिर्वसाम मुंडा की जेंती को जन जातिय गवरों दिवस के तौर पर बनाने का फैस्टला मोदी सरकार ने किया तंकिया मामा के बलिदान को याद कर आच बलिदान दिवस बनाया जाता है उनी के नाम पर आज मैं युवाओं के लिए क्रांती सूर्य तंट्या भील विश्व विद्याले की गोशना कर रहा हूं आज और भी एक महत्वपुन दिवस है आज तिलक माजी हमारे तिलका माजी जी हमारे आदिवासी समाज का गवरव उन्होंने बिहार के भागलपूर में अंग्रेज 1784 में 1784 में 1857 से भी पहले हमारे तिलक माजी जी ने भागलपूर के कभिशान के लिन लेंड को तीर मार करके मार दिया था अंग्रेज को आज ऐसे वीर पुरुष की जन्म जैन्ती भी है जब मेरा आदिवासी समाज मेरे सामने बैठाए आज जो कारकमों की हरतना हुई उसके कारण अब जाबुआ रतलाम खरगोन धार और आज पास के युवाओं को आदिवासी बच्चों को उच्च सिक्षा के लिए न गुजरात जाना पड़ेगा न इंदोर उज्जन के चक्कर काटने पड़ेगे साथियों गुजरात में मैंने देखा था कि आदिवासी पट्टों में स्कूलों की कमी के कारण बच्चों को स्कूल जाने के लिए कई किलोमिटर चलना पड़ता था मैं मुख्यमंत्री बना तो इन पट्टों में मैंने स्कूल खुलवाए मैं आपके बाजू में यहने पता ही नहीं चलता कि मंत्यपरदेश है के गुजरात है यहां के गाउं गाउं जाता था बिच्चा मांगता था और गर-गर जाके कहता था के मिजे बिक्षा में वादा दो वचन दो के आप अपनी बेटी को पढ़ाओगे मैं मुख्य मंत्री था 13, 14, 15 जून 40, 45 दिगरी तापमान रहता था चारो तरब गरम हवाय चलती थी तब मैं जाबवा के बगल में दाहूत के जंगलों में छोटे-छोटे गाउं में जाकरके बेटियों को उंगली पकड़करके स्कूल ले जाने कार काम करता था अब आदेवासी बच्चों के लिए मैं देश भर में एक लव्य आवासी स्कूल खुलवा रहा हूँ रेसिडेंशल स्कूल कॉंगरेट ने इतने वर्षों में इतने साल उंको काम करने का अवसर मिला था सिरफ सो एक लव्य स्कूल खोले थे वो भी वहाँ जहां उनके बड़े-बड़े बाबु बैटे थे जबकि भाजपा की सरकार ने अपने दस साल में ही इससे चार गाना गुना जादा एक लव्य स्कूल खोल दिये हैं एक भी आदिवासी बच्चा शिक्षा के अभाव में पीछे रह जाए ये मोदी को मंजूर नहीं है साथियों हमारा आदिवासी समाच हजारों वर्सों से बन संपदा से अपनी रोजी-्रोटी चलाता है कॉंग्रेस के समय आदिवासीों के उस अधिकार पर कानूनी पहरे लगा दिये गए थे वन संपदा कानून में बदलाव करके हमारी सरकार द्वारा आदिवासी समाच को वन भूमी से जुड़े अधिकार लोटाए गए है इतने वर्सों से आदिवासी परिवारों में सिकल सेल एनीमिया हर वर्स सेंकड़ लोगों की जान ले रही थी केंद्र वर राज्यों में दोनों जगा कॉंगरेस ने इतने वर्स सरकार चलाई लेकिन उनोंने और समय मृत्यू को प्राप्त होते जन जातिय युवाओं की बच्चों की चिंता नहीं की उन्हें पता था कि भोले बाले आदिवासी लोग बिमारी के लिए उनकी सरकार को जिम्मेदार नहीं मानेंगे यह चुनाव का मुद्दा नहीं होता था लेकिन साथियों हमारे लिए वोट नहीं आपकी जिन्दगी माईने रखती है हमने वोट बेंक के लिए नहीं आदिवासी समाथ के स्वाथ के लिए सीकल सेल एनीमिया के खिलाब अभियान शुरू किया है यह कॉंग्रेस और हमारी नियत में फर्क बताता है यह नियत का फर्क ही है कि आज हमारा आदिवासी समाज सम्मान के साथ विकास की दोड़ में आगे बढ़ रहा है यह नियत का ही फर्क है कि हमने मद्पदेश को बीमारू राज्य से विकासिल राज्य बना दिया है साथियो आज स्वामित्व योजना के माध्यम से लोगों को उनकी जमीन के कागजाद दिये जा रहे हैं कुछ देर पहले हाँ भी एक लाग पचत्तर हजार लोगों को स्वामित्व अधिकार पत्र दिये गए हैं यह अधिकार पत्र नहीं यह आपके जिन्दगी में सुरक्षा पत्र भी है यह सिक्यूरिटी की गारंटी का परचा है वो सुरक्षा पत्र जिनसे हमारे परिवारों को भूमी विवादों से सुरक्षा मिलती है वो सुरक्षा पत्र जो हमारे परिवारों को सूध खोरों के कर्ज से सुरक्षा देते हैं आप पहले के उस्तिती की परिकल्पना करिए जब किसी व्यक्ति को अपनी ही संपत्ति के किसी विवाद के लिए कौट के चक्कर काटने पड़ते थे दोदो फीडी कौट के चकर काटने में ही पुरी हो जाती थी जब किसी लोन के लिए सुध खोरों से मिन्नत करने पड़ती थी जब पढ़ाई के लिए किसान को जमीन बेचने पड़ती थी आज एक स्वामित्व योजना मेरे देश के गाउं गरीब को इन सब मुश्किलों से बचाती है साथियो आज जो सबसे बंचित है सबसे पिछड़ा है हमारी सरकार में वो सबसे पहली प्रात्मिकता है समाज में जो सबसे आखरी वर्ग होता था हमने विकास में उसे सबसे पहला दरजा दिया बेटा तुमारा हाथ जुख जाया दर्थ करेगा बहुत तुने किया मिल गया मुझे बेटा मिल गया मिल गया मिल गया तेरा प्यार तेरा प्यार अब तेरा हाथ दर्थ करेगा बेटा अब हाद निचे करो मुझे मिल गया साबास समझदार हो जो सबसे गरीब थे आज सबसे पहले सरकार उनके लिए योजनाए बनाती है सबसे आखरी गाव सबसे आखरी वर्ग ये कौन लोग थे इन में से जादा तर हमारे बलीत आदिवासी पिछडा ऐसे वंचित समाज के लोग थे इसलिए सबसे पिछडे जन जातिये यहां इस छेत्र की बैरा भारिया और सहरिया जैसे जन जातिये समू को होने वाला है मद्द प्रदेश के आदिवासी बहुल जीलों में हजारो करोड रुपिये के कारिय पी-म जन्मन योजना के तहत कराए जा रहे हैं प्रदान मंत्री आदी आदर सग्राम योजना के जरिये जववा के भी साड़े पांच सो गावों में विकास के काम हो रहे हैं भाई और बैनों हमारी सरकार MP में आदुनिक इंफ्रास्टक्टर पर भी उतना ही ध्यान दे रही है कॉंग्रेस सरकार के दस वर्षों में MP को रेलिवे के विकास के लिए जितना पैसा मिला आज हम उसे 24 गुना जादा पैसा MP के लिए बेज रहें 24 गुना जादा आज भी मैंने करीब साड़े तीन हजार करोड रुपिय की रेल परियोजनाओं का लोकारपण किया है साड़े तीन हजार करोड रुपिय की लागत के नेशनल हाइवेज का भी आज लोकारपण हुआ है आप सोचिए आज एक एक सेक्टर में MP के विकास के लिए हम इतना जादा पैसा बेज रहे हैं वो कौन से इलाके थे जहां रेल की सड़क की बिजली की रोजगार की सुविदाएं नहीं पहुंचती थी इन में से अधिकांस जन जातियां और ग्रामिण इलाके ही थे क्योंकि कॉंग्रेस को आपके गाउं की नहीं उनको तो अपने महलों की चिंता थी कॉंग्रेस ने इन इलाकों की जो उपेक्षा की उनके बनाए गड़े भरने के लिए आज हम पूरी महनत से काम कर रहे हैं इसलिए कॉंग्रेस के लोकल नेता भी अपने आला कमान से कहने लगे हैं कि हम मोदी के खिलाब वोट मांगने जाएं तो किस मुँ से जाएं उन बेचारों की मुसीबत तो है जो नेता अब पार्टी में थोड़े बहुत बचे हैं उनमें भी कोई अब जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहता है सुना है कि इन दिनों मद्द प्रदेश कॉंग्रेस में अंदर खाने खुब भगदर भी बची हुई है जनता की उपेक्षा करने वालों का यही हस्र होता है कॉंग्रेस अब अपने पांपों के दलजल में फस चुकी है वो उससे निकलने की जितनी कोशिश करेगी उतना ही और धसेगी साथियों आज इस आउसर पर मुझे आपको कॉंग्रेस की साजीशों से भी आगहा करना है अपनी हार सामने देखकर कॉंग्रेस और उसके साथ ही अब अपने आखरी दाउं पेज इस्तेमाल करने में लग गए है कॉंग्रेस और उसके दोस्तों की दो ही ताकत है जब यह सत्ता में रहते हैं तब लूटते हैं जब सत्ता से बहार जाते हैं तो लोगों को लड़वाते हैं यानि लूट और फूट यही कॉंग्रेस की ऑक्सीजन है इनको बंद करते ही कॉंग्रेस पार्टी का सियासी दम तूटने लग जाता है ज्यादा तर राज्यों में सरकार से बेदखल करके जनता जनार्दन ने इनकी लूट के रास्ते बंद कर दिये है अब ये वापस कुर्सी पाने के लिए जाती के नाम पर, बाशा के नाम पर, इलाके के नाम पर तूट करवाने में फूट करवाने में लगे हुए हैं लेकिन देश इनकी हरकते देख रहा है देश इनके मन्सुबे सबल नहीं होने देगा साथ क्यों, कॉंग्रेस के भीतर आदिवासी समाज के लिए नफरत कूट कूट करके बरी पड़ी है ये लोग आदिवासी समाज के वोट मांगने तो आपके पास आते हैं लेकिन जब आदिवासी समाज से पहली बार एक महिला राष्ट पती का चुनाव लड़ती है तो कॉंग्रेस उन्हें रोकने के लिए उन्हें हराने के लिए दिवार बनकर खड़ी हो जाती है देश को कॉंग्रेस की वो कर्तूत याद है चुनावाने पर ये लोग बड़ी-बड़ी गोशनाए तो करते हैं लेकिन मोदी जब हर गरीब के लिए दलीद, पिछड़ा, आदिवाची के लिए पक्के घर बनवाता है तो ये मोदी को गालिया देते हैं मद्यप्रदेश में डबल इंजिन सरकार ने करीब 45 लाग परिवारों को पक्का घर दिया है 65 लाग से ज्यादा परिवारों को पानी के लिए नल के कनेक्शन मिले हैं बीच में जितने दिन इनकी सरकार रही इन्होंने गरीबों तक ये लाग पहुंचाने से रोकने के लिए हर संभव कोशिश की थी MP के लोग उनके वो पाप भूले नहीं है तालवाडा बांध परियोजरा के पूरा होने के बाद जाबवा रतलाम और धार के हजारों गावों को पानी पहुंचेगा इन कामों के लिए इस खेत्र के लोगों को यहां के मेरे आदिवासी भाइबेनों को इन कामों के लिए दसकों तक इंतजार करना पड़ा लोग ये बाते भूलते नहीं हैं कॉंग्रेस के लोग समझ लें ये मेरे आदिवासी भाइबेन समय आने पर हिसाब चुकता कर देते और पक्का चुकता करते हैं जनता ने कॉंग्रेस को जो जवाब अब तक दिया है वो तो भी ब्याज का जवाब है कॉंग्रेस का पूरा हिसाब तो अभी बाकी है ताथियों डबल इंजिन सरकार की महनत से MPA के हमारे MP के युवाओं की किसानों की महिलाओं की अपनी एक पहचान बन रही है यहां की पिथोरा पेंटिंग गलसन माला बाग प्रिंट साडी सूट और जैकेट इन सब के लिए बड़ा बाजार तैयार होने लगा है मुझे पता चला है कि यहां की बहनों ने स्वयम सहायता समू बना कर शहद, पापवड, आचार और स्रीयन्द का अपना ब्रांड भी शुरू किया है सब जगह यहां के उत्पादों को खूब पसंद किया जा रहा है इस बजेट में हमारी सरकार ने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड लगपती दीदा बनाने का लक्ष है मेरा गावों में स्वयम सहायता समू में काम करने वाली तीन करोड दीदी लगपती दीदी बनेगी यह मोदी की गारंटी है लगपती दीदी अभ्यान का बहुत बड़ा फाइदा महिला स्वयम सहायता समु की बेनों को भी हो रहा है केंदर सरकार नमो ड्रोन दीदी अभ्यान के तहट देश के 15,000 स्वयम सहायता समु को आधुनिक ड्रोन भी देने जा रही है बहुत ही जल्द नमो ड्रोन दीदी जाबुआ में भी क्रिशी क्रांती करती हुई दिखाई देने लगेगी साथियों आधिवासी शिल्प, कला और उपादो की तो अब देश और दुनिया में पहचान बन गई है आधिवासी समाच के परमपारिक हुनर को रोजगार के अवसरों को बदलने के लिए हमने जो प्रयास किये हैं उनके परणाम भी आने लगे हैं आधिवासी कलाव और उत्पादों के लिए दिल्ली में इन दिनों आधि महोचों भी चल रहा है आधि महोचों में पूरे देश और दुनिया से लोग आते हैं जिस समाज को पिछली सरकारों ने पिछड़ा बताकर जंगल तक सिमित कर दिया था आज उसका गव्रव पुरा विश्व जान रहा है मुझे विश्वास है आप सब के असिरवात से ये मध्य प्रदेश के विकास की जो संकल्प यात्रा शुरू ही है वो और गती से आगे बढ़ेगी आप सब इतनी बड़ी संख्या में आए अर आज पुरे देश में आदिवासिक शेत्रों में लोग टीवी के माध्यम से स्थानिय लोगी खट्टे हो करके इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुए है जो लोग दूर से हमारे साथ जुड़े हुए उनके साथ और जो इतनी बड़ी तादाद में आए है उन सबका मैं रदेश से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की आवाज हिंदुस्तान के हर कौने में पहुंच सकती है आपकी तो भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की अभी साधिवासी महा कुम्ब के समापन उसर पर मैं आभार प्रदशन के लिए आधर्णी अशोक नेते जी को अमन्तित करता हूँ, हम सब को आभार वेक्त करें सभी को नमस्कार देश के लोक प्रिये नेता विश्व गुरु और देश के एशेश्वी पंतवर्दान आधर्णी नरेंद्र भाई मोधी जी ने हम सब को बहुंबुल ने मार्ग दर्शन किया और यही नहीं तो हम सब के विकास के लिए मंच पे कई योजना के बारे में गोशना भी की इसलिए मैं भारतिय जनता पाटी जनजाती मोर्चा के तरफ से आधर्णी नरेंद्र मोधी जी का तहे दिल से आभार वेक्त करता हूं मंच पे बैटे सभी नेताओं का भी मैं आभार